Hello friend, welcome back. यहाँ पे जिस वीडियो में हीरो कंपनी के latest launch motorcycle Hero Xtreme 125R का कंपैरिजन KTM Duke 125 के साथ करने वाले हैं। 125 सीसी में इन दोनों में कितना पावर में डिफरेंस मिल जाता है, प्राइसिंग में कितना डिफरेंस मिल जाता है, कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, जिससे कि आप अपने बजट के हिसाब से, अपने पसंद के हिसाब से इन दोनों ब्रांड से कोई एक चूज कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। यहाँ पे हम सबसे पहले हमेशा की तरह बेसिक पॉइंट से स्टार्ट करेंगे, कौन कौन से आपको कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, कौन कौन से वेरियंट मिल जाते हैं। अगर आप हीरो कंपनी की xtreme 125R लेते हैं तो इसमें आपको दो वेरिएंट तीन ऑप्शन के साथ मिल जाता है, जहाँ पे cobalt black, fire storm red और स्टेलियन ब्लैक मिल जाएगा। लेकिन अगर आप KTM company का Duke 125 लेते हैं, इसमें आपको दो कलर ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक ऑरेंज और सेरेमिक व्हाइट मिल जाता है। हालांकि अभी ये 2024 में KTM का जो मॉडल्स है, अपडेट ये मॉडल नहीं हुई है। जब ये अपडेट होगी तो इसमें भी इंटरनेशनल मार्केट की तरह यहाँ पे इसकी जो डिजाइनिंग है थोड़ा सा चेंज होने वाली है, साथ ही इसका जो ग्राफिक्स है वो भी चेंज होगा। लेकिन जो करेंट मॉडल जो KTM Duke 125 मिल रही है उसके साथ यहाँ पे कंपेरिजन कर रहे हैं। बाकी लुक और डिजाइनिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो xtreme कंपनी के 125R है वो कहीं ना कहीं थोड़े से आपको बल्कि डिजाइनिंग के साथ मिल जाती है। हेडलैम्प लुक एकदम बिल्कुल नया दिया गया है, टैंक भी काफी इसमें मस्कुलर मिल जाता है। यहाँ पे लुक ओवरऑल देख सकते हैं। लेकिन वो जो KTM है इसका भी लुक आप लंबे समय से देखते आ रहे हैं, जहाँ पे आपको इसकी हेडलैम्प की लुक भी देख सकते हैं। बाकी इसमें आपको मस्कुलर टैंक भी मिल जाता है और 125 सीसी में लगती नहीं है कि 125 सीसी में बाइक होगी, क्योंकि काफी अच्छे डिजाइनिंग के साथ मिल जाती है। तो लुक वाइज आप देख सकते हैं, जो आपको पसंद आए उसको आप चूज कर सकते हैं। वहीं इसके इंजन पावर की अगर बात करें तो xtreme में आपको 124.7 सीसी का air cooled 4 stroke fuel injection engine मिल जाती है। लेकिन KTM लेते हैं तो इसमें आपको 124.7 सीसी का single cylinder liquid cool DOHC fuel injection engine मिल जाती है। तो कूलिंग में यहाँ पे डिफरेंस मिल जाएगा। बाकी जो xtreme है इसका इंजन 8250 RPM पर 11.55 PS का पावर, जबकि 6000 RPM पर 10.5 Nm का टॉर्क करती है। लेकिन आप KTM 125 Duke लेते हैं तो इसमें आपको 9250 RPM पर 14.5 PS का पावर, जबकि 8000 RPM पर 12 Nm का टॉर्क मिल जाता है। इसके अलावा जो xtreme 125R है इसमें 5 स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा। लेकिन अगर आप KTM 125 Duke लेते हैं तो इसमें 6 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है। इसके अलावा xtreme में आपको सेल्फ स्टार्टर के साथ किक स्टार्टर मिल जाता है, जो कि KTM में देखने को नहीं मिलेगा। तो ओवरऑल यहाँ पे आप देख सकते हैं पावर में डिफरेंस दोनों 125 सीसी में आती है, लेकिन जो KTM का Duke है 125 cc segment में, इसमें पावर आपको काफी ज्यादा मिल जाता है। यहाँ तक कि KTM 125 में 125 सीसी में इंडिया में जितने मोटरसाइकिल्स बेचे जाते हैं सबसे ज्यादा पावर आपको KTM 125 Duke में देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आपको ज्यादा पावरफुल इंजन के साथ आपको KTM 125 Duke मिल जाएगी। इसके अलावा एक स्पीड तक ज्यादा गियर बॉक्स भी दिया गया है, तो ये आपको डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बाकी सस्पेंशन सेटअप की अगर बात करें तो xtreme 125R जो कि फ्रंट में कन्वेंशनल फॉर्क 37 mm और रियर में hydraulic shock absorber with 7 step preload monoshock suspension मिल जाता है। लेकिन अगर आप KTM company का Duke लेते हैं 125 cc segment में तो फ्रंट में अपसाइड डाउन फॉर्क और रियर में WP monoshock 10 step adjustable आपको सस्पेंशन मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं जो सस्पेंशन सेटअप है वो 125 cc segment में आपको बेहतर KTM 125 Duke में देखने को मिल जाती है, अपसाइड डाउन फॉर्क के साथ भी आती है। तो कहीं ना कहीं आपको ये थोड़ा सा आपको एडवांटेज मिल जाता है। लेकिन जितना ज़्यादा आपको फीचर्स मिलेंगे तो एक बात आप ध्यान में रखिएगा, प्राइसिंग में बढ़ने वाली है। प्राइस की बात आगे करेंगे, उससे पहले इनके टायर और साइज की अगर बात करें तो xtreme 125R के फ्रंट में 90/90 का 17 इंच और रियर में 120/80 का 17 इंच के ट्यूबलेस टायर लगे हुए हैं। लेकिन वो KTM 125 Duke लेते हैं तो इसके फ्रंट में 110/70 का 17 इंच और रियर में 150/60 का 17 इंच के यहाँ पे ट्यूबलेस टायर लगे हुए हैं। तो कहीं ना कहीं जो चौड़े टायर्स हैं यहाँ पे आपको KTM Duke में देखने को मिल जाती है। बाकी जो ब्रेकिंग सिस्टम है xtreme 125R के फ्रंट में 276 mm का डिस्क ब्रेक और 240 mm का डिस्क ब्रेक ऑप्शन मिल जाता है। रियर में 130 mm का ड्रम ब्रेक लगा हुआ है। लेकिन KTM 125 Duke में फ्रंट की साइड 300 mm का डिस्क ब्रेक और रियर में 230 mm का डिस्क ब्रेक लगा हुआ है। तो ब्रेकिंग सिस्टम भी आपको यहाँ पे Duke 125 में बेहतर देखने को मिल जाती है। बाकी कुछ फीचर्स की बात कर लेते हैं तो xtreme में आपको IBS यानी कि इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम और सिंगल चैनल का ABS मिल जाता है ऑप्शन में। लेकिन अगर आप KTM 125 Duke लेते हैं तो इसमें सिंगल चैनल का ABS मिलता है। तो दोनों में आपको ABS का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा xtreme 125R में आपको LED projector headlamp के साथ LED DRLs, LED tail lamp और पोजीशन लैम्प, विंकल साइड सारे LED मिल जाते हैं। लेकिन वही KTM Duke 125 लेते हैं तो इसमें आपको हेलोजन लाइट के साथ LED DRLs देखने को मिलेगा। xtreme 125R में आपको LCD display मिल जाएगा जो कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आती है। इसमें आपको gear position indicator, call and SMS alert और भी जितनी भी जरूरत की इन्फॉर्मेशन होती है सारी चीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाती है। लेकिन अगर आप KTM 125 Duke लेते हैं तो इसमें आपको LCD display मिल जाता है, देख सकते हैं थोड़ा सा छोटे साइज के मिलता है, जहाँ पे gear position indicator, speed, fuel, service reminder, clock, odometer सारी जानकारी मिल जाती है। लेकिन जो 2024 में KTM आएगी अभी आगे उसमें डिस्प्ले चेंज होने वाला है, लेकिन फिलहाल के लिए यही आपको डिस्प्ले मिलता है। इसके अलावा ये कनेक्टिविटी फीचर के साथ नहीं आती है। तो xtreme में आपको कनेक्टिविटी फीचर मिल जाएगी, डिस्प्ले आपको थोड़ा सा बड़ा मिल जाता है, तो ये आपको थोड़ा सा डिफरेंस मिल जाएगा। बाकी xtreme में आपको स्प्लिट सीट के साथ स्प्लिट ग्रेवल मिल जाता है, पीछे रियर हगर लगा हुआ है। वही अगर आप KTM लेते हैं तो इसमें भी आपको स्प्लिट सीट मिल जाता है। इसके अलावा दोनों में आपको इंजन की स्विच भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन जो वही xtreme आती है साइड में एग्जॉस्ट दिया गया है, लेकिन जो KTM है अंडर बेली एग्जॉस्ट सिस्टम के साथ आती है, तो ये भी आपको थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो फीचर्स वाइज देखा जाए तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा फीचर्स में आपको डिफरेंस मिल जाएगा। थोड़ी सी प्रीमियम सेगमेंट में KTM Duke 125 आती है, तो इसलिए आपको फीचर्स थोड़े से आपको अलग जरूर देखने को मिल जाएंगे। बाकी जो कनेक्टिविटी फीचर है फिलहाल के लिए आपको xtreme में मिलेगा। वहीं इनके माइलेज और टॉप स्पीड की अगर बात करें तो xtreme 125R का भी टॉप स्पीड टेस्ट नहीं हुआ है, लेकिन जो कंपनी माइलेज क्लेम कर रही है 66 kmpl तक, यानी 66 का माइलेज दे देगी। लेकिन वही KTM 125 Duke लेते हैं तो इसमें आपको लगभग 40 से लेकर 45 के आसपास ही माइलेज मिल पाती है, क्योंकि इसमें ज़्यादा पावरफुल इंजन मिलती है। परफॉर्मेंस वाइज इसको यूज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं इसमें माइलेज थोड़ी सी कम मिलती है। माइलेज के मामले में xtreme आगे निकल जाएगी, लेकिन जो टॉप स्पीड है वो कहीं ना कहीं आपको KTM 125 Duke में बेहतर देखने को मिल जाएगा। वहीं की कुछ डायमेंशंस की बात करें तो xtreme 125R का जो व्हील बेस है 1319 mm, ground clearance 180 mm, seat height 794 mm, fuel tank 10 litres का जो कर्वेट है 136 kg है। लेकिन अगर आप यही KTM 125 Duke लेते हैं तो इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है 155 mm, seat height 822 mm, fuel tank 13.4 litre, इसका जो कर्वेट है 159 kg है। तो ग्राउंड क्लियरेंस आपको यहाँ पे xtreme में बेहतर मिल जाती है। सीट हाइट भी xtreme की थोड़ी सी कम है, लेकिन फ्यूल टैंक कैपेसिटी यहाँ पे KTM का ज़्यादा है और यहाँ पे हल्की आपको xtreme मिल जाती है। तो ये आपको डायमेंशन में थोड़ा बहुत डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। बाकी मेन बात करते हैं प्राइसिंग की, कौन सा आपकी बजट रेंज के अंदर आ सकती है, दोनों की प्राइस में कितना डिफरेंस है। तो हीरो कंपनी की जो xtreme 125R आती है इसका जो एक्सट्रीम दिल्ली में प्राइस है IBS variant के साथ 95,000 रुपीज़ यानी कि 95,000 रुपये तक एक्सट्रीम प्राइस है। लेकिन अगर आप ABS के साथ लेते हैं तो एक्सट्रीम प्राइस 99,500 यानी कि 99,500 रुपये तक है। वहीं इसकी जो ऑन प्राइस है लगभग IBS variant के साथ 1,11,500 रुपये के आसपास चली जाएगी।
लेकिन ABS के साथ लेंगे तो 1,16,000 यानी कि 1,16,000 के आसपास चली जाएगी। लेकिन वही KTM company की duke 125 लेते हैं, इसकी जो एक्स प्राइस है 1,78,892 यानी कि 1,78,892 रुपये तक है और इसकी जो ऑन रोड प्राइस है लगभग 1,99,400 रुपये के आसपास चली जाती है। तो प्राइसिंग में आपको बहुत बड़ा डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जो KTM 125 duke है वो काफ़ी महंगी आती है, लगभग आपको 2 लाख रुपये तक खर्च करने पड़ जाएंगे इसको खरीदने के लिए। लेकिन वही xtreme खरीदते हैं 125 सीसी में ही तो आपको यहाँ पे 1,12,000 1,16,000 यही आपको खर्च करने पड़ जाएंगे। बाकी स्टेट वाइज प्राइस थोड़ा सा कम ज़्यादा होती रहती है। तो यहाँ पे प्राइसिंग में आपको लगभग 80,000 का फर्क यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। 80 से 85,000 रुपये तक सस्ती आपको यहाँ पे xtreme में मिल जाती है KTM के मुकाबले में। तो प्राइसिंग में तो सबसे बड़ा डिफरेंस है। तो यहाँ पे कंपेरिजन तो इन दोनों के बीच में बनता ही नहीं है, क्योंकि आपके पास बजट होगा ही नहीं तो आप KTM ले ही नहीं पाएंगे। तो ये आपको यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिल जाता है। बाकी इन दोनों में से आपको कौन सी बेहतर लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वैसे तो hero xtreme 125R का जो कंपेरिजन है एक्चुअल में TVS company की राइडर से बनता है, क्योंकि दोनों सेम प्राइस रेंज में मिल जाती है, दोनों ही स्पोर्टी सेगमेंट में आती है। माइलेज भी आपको लगभग आपको सिमिलर मिलने वाला है। लेकिन लुक के मामले में आप जरूर बताइएगा कौन सी आपको बेहतर लगती है। यहाँ पे इस वीडियो में जितनी भी जानकारी थी मैंने आपको यहाँ पे दे दिया है। जो KTM company Duke 125 है ये कहीं ना कहीं आगे चल के अभी अपडेट होने वाली है, तो इसमें काफ़ी सारे अपडेट आने वाले हैं, तो उसके बारे में जानकारी चाहिए तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सबसे पहले अपडेट आपको यहीं पे देखने को मिलेगा। इसके अलावा हीरो कंपनी की xtreme 125R का कंपेरिजन अगर आप TVS Raider 125, Honda SP 125, Pulsar 125, Pulsar NS 125 इन सभी मोटरसाइकिल्स के साथ देखना चाहते हैं तो उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बन चुका है, वो जाकर आप देख सकते हैं चैनल पे, या फिर कुछ वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन दे देंगे, वहां से भी जाकर देख सकते हैं। यहाँ पे इस वीडियो में आप जरूर बताइएगा इन दोनों में से कौन सा आपको बेहतर लगी, और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा। Thank you friends, thanks for watching.